हेलो दोस्तों, welcome to your YouTube channel science foundation. तो दोस्तों आज हम देखने जा रहे हैं zoology का एक model paper, very important question होने वाले हैं दोस्तों। आपकी कल से एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाली है और आज हम देख लेते हैं zoology का एक मॉडल पेपर है जो कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ तैयार किया गया है। इन क्वेश्चनों को आप अच्छे से तैयार करके जाएंगे और अपने science foundation यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है, ठीक है। जो ये अपने मॉडल पेपर है zoology का, ये science foundation यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको दिया जा रहा है। Zoology BSc part first semester first में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं दोस्तों। ये model paper science foundation YouTube channel की तरफ से आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। इसको अच्छे से आप तैयार करके जाएंगे। इसमें आपको टाइम मिलेगा तीन घंटे का। और मैं आपको बता दूं, ये अपना जो एग्ज़ाम पैटर्न है उसके हिसाब से बनाया गया है। अच्छे से आप इसको अच्छी तरह से तैयार करके जाएंगे, ठीक है। और मिनिमम मार्क्स आएंगे आपके जो है अस्सी मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। और तीन आवर का आपको समय मिलेगा फ़र्स्ट सेमेस्टर वालों को, ठीक है। तो स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना आज का मॉडल पेपर, वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसमें फर्स्ट भाग आता है ए भाग, उसके अंदर छोटे छोटे क्वेश्चन दिए जाते हैं आपको, दस क्वेश्चन देंगे, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे हमने अपनी सुपर सीरीज के माध्यम से बॉटनी और zoology के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए गए थे, जो कि zoology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए थे उन्हीं में से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से ही अगर आपने सुपर सीरीज तैयार कर ली है तो अपने ये मॉडल पेपर को आराम से तैयार कर सकते हो, आराम से सोल्व कर सकते हो, ठीक है। जो अपना यूट्यूब चैनल है उससे आपको अच्छे अच्छे मॉडल पेपर और मैं प्रोवाइड करवा दूंगा कल परसों तक की क्लास में, तो आप अच्छे से इनको देखकर अपने एग्जाम में जाएंगे। कल आपके हिंदी का पेपर होने वाला है, ठीक है, उसको अच्छे से देखकर आपकी तैयारी जारी रखें, ठीक है। अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, इस भाग के सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं, ठीक है। अभी इसमें दस क्वेश्चन दिए जाएंगे आपको, छोटे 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 दस क्वेश्चन दिए जाते हैं, इनको आपको तैयार करना है, ठीक है। तो चक्रीय गति क्या है, आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, चक्रीय गति क्या है, ठीक है। चक्रीय गति किसे कहते हैं, आपको इसे अच्छे से समझाना है, ठीक है। चक्रीय गति किसे कहते हैं। इसके बाद में दूसरा क्वेश्चन है, ऐसे परजीवी जो अपना जीवन चक्र दो परपोषियों में पूर्ण करते हैं उसे क्या कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छोटे छोटे हैं, आराम से एक शब्द में आंसर देना है। इसके बाद में तीसरा क्वेश्चन है, संघ एनिलिडा के जंतुओं के रक्त में मुख्य रूप से कौन सा शोषक वर्णक पाया जाता है? श्वसन शोषक वर्णन पाया जाता है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन है, एम्प्रो एम्प्रोटाइड एम्प्रोडाइट एम्प्रोडाइट किस वर्ग का सदस्य है? एम्प्रोडाइट किस वर्ग का सदस्य है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन है अपना, आर्थ्रोपोडा संघ के जंतुओं में किस प्रकार के उपांग पाए जाते हैं? पांचवा, ठीक है, आराम से इन्हें तैयार करके अपनी एग्जाम में जाएंगे, ठीक है। छठा क्वेश्चन है, संघ कार्डेटा, संघ कॉर्डेटा के प्रमुख लक्षण बताइए। आपको आराम से दो तीन लक्षण इसमें लिख देने हैं जो भी आपको याद हो, ठीक है। इसके बाद में अपना सातवां क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष परिवर्धन में अंतर बताइए, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और इसके बाद में अपना आठवां क्वेश्चन है, विषमकालिकता क्या है, समझाइए। ये जितने भी क्वेश्चन है ये मैंने अपनी जो सुपर सीरीज थी उसमें आपको बता दिए थे, ठीक है। नौवां क्वेश्चन है, सरीसृपों के प्रमुख लक्षण, सरीसृपों के प्रमुख लक्षण बताने हैं। दसवां क्वेश्चन है अपना, पुरातन एवं न्यून नूतन प्रकार की पूंछ से क्या तत्, क्या आशय है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, आशय वाले क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुरातन एवं न्यूनतन नूतन प्रकार की पूंछ से क्या आशय है, इसको आपको सभी क्वेश्चनों को, दस क्वेश्चन है, इन सभी क्वेश्चनों को अच्छी तरह से तैयार करके जाना है, ठीक है। इसके बाद में अपना जो भाग ब आता है उसमें देखते हैं, जो सेक्शन है ए से आता है भाग ब, ठीक है। इसके अंदर है संघ प्लेटेहेलमिन्थीज के प्रमुख लक्षण लिखिए। आपको पहले संघ प्लेटेहेलमिन्थीज के प्रमुख लक्षण लिखने हैं एवं उदाहरण सहित इनका वर्णन, इनका वर्गीकृत कीजिए, ठीक है। उदाहरण सहित आपको इनको वर्गीकृत भी करना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अथवा में ही है, अथवा में अपना दूसरे क्वेश्चन के अथवा में संघ सिलेंट्रेटा के लक्षण व वर्गीकरण वर्ग तक लिखिए। आपको पहले इसका लक्षण और वर्गीकरण करना है, उसके बाद में उसका वर्ग तक लिखिए, ठीक है। आपको वर्ग का नाम भी लिखना है, उसके बाद में प्रत्येक वर्ग जो प्रत्येक इनके दो दो उदाहरण भी आपको यहाँ पे देने हैं संघ सिलेंट्रेटा के, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मैं आपको बता दूं, अगर आपने सुपर सीरीज थी उसमें से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए गए थे, section A, section B, section C और डी, इन जो चारों मतलब सेक्शन में से आपने अगर क्वेश्चन देख लिए हैं तो ये भी उन्हीं क्वेश्चनों में से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लगाए थे, उन्हीं में से आए हैं, ठीक है। आपको इन सभी क्वेश्चनों को अच्छी तरह से तैयार कर लेना है, ठीक है। अपना जो तीसरा क्वेश्चन है वो देखते हैं, वर्ग इंसेंटा, वर्ग इंसेंटा के लक्षण बताते हुए, हुए इसके उपयुक्त उदाहरण भी दीजिए। आपको इसके लक्षण लिखने हैं पहले, उसके बाद में आपको इसके उदाहरण भी देने हैं, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट। आपको जितना भी कोई भी परिभाषा हो आपने लिख दिया, अगर उसके उदाहरण आते हैं तो वो आपको ज़रूर लिखने हैं, ठीक है। इससे आपके एग्जामिनर है वो प्रभावित होगा और कोई भी चीज़ है उसको आप हेडिंग डाल के आराम से उसको सभी चीज़ों को समझाना है, ठीक है। अथवा में दिया गया है संघ मोलस्का के लक्षणों का वर्णन करते हुए विभिन्न वर्गों तक वर्गीकृत कीजिए तथा उपयुक्त उदाहरण भी दीजिए, ठीक है। आपको संघ मोलस्का है वो हेडिंग डालनी है ऊपर, उसके बाद में संघ मोलस्का के लक्षण का वर्णन करना है, उसके बाद में विभिन्न प्रकार को वर्गीकृत करना है और इसके उदाहरण नीचे हेडिंग डालेंगे उदाहरण, उसको भी आपको देखना है। यह अथवा का आपका क्वेश्चन हो गया है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन है अपना जो कि सेक्शन, सेक्शन सी से है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है कि कायांतरण के प्रकार, चौथा क्वेश्चन है कायांतरण के प्रकारों का उदाहरण, ये सउदाहरण समझाना आपको, ठीक है। सउदाहरण वर्णन करते हुए प्रतिगामी कायांतरण पर प्रकाश डालिए। आपको इन दोनों को आप में आ, मतलब एक तरीके से अंतर बताना आपको, ठीक है। तो ये आराम से आप देख लेंगे। इसके बाद में अपना इसके अथवा में क्वेश्चन है कि मछलियों में पैतृक रक्षण, पैतृक संरक्षण, पैतृक संरक्षण का उदाहरण सहित वर्णन करना है आपको मछलियों में, ठीक है। उसके बाद में इन जंतुओं में पैतृक पैतृक संग पैतृक संरक्षण की महत्वता के बारे में भी आपको बताना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये मछलियों का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है पैतृक संरक्षण का, वेरी इंपॉर्टेंट, इसको भी आपको तैयार कर लेना है। पांचवा क्वेश्चन है अपना सरीसृपों के लक्षण बताते बताइए, ठीक है। सरीसृप है उसके लक्षण बताइए, इनके जीवित गणों के नाम, आपको इनके जो जीवित गण हैं सरीसृपों के उनके नाम, लक्षण, इन पर आपको निबंध लिखने हैं, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। अथवा का क्वेश्चन है उड़ने के लिए पक्षियों के कंकाल तंत्र क्या परिवर्तन आए हैं, विस्तार से समझाना है आपको, ठीक है। उड़ने के लिए पक्षियों के कंकाल तंत्र में क्या परिवर्तन आए हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। तो ये आज की क्लास के हमारा जो मॉडल पेपर है Science Foundation की तरफ से बनाया गया है, इसको आप अच्छे से तैयार करेंगे और zoology आपकी कंप्लीट है। मैं कल आपके केमिस्ट्री का मॉडल पेपर डाल दूंगा, तो केमिस्ट्री के एग्ज़ाम लगे उससे पहले आपको अच्छे से उन चीज़ों को देखकर पढ़कर जाना है, ठीक है। और कोई भी चीज़ हो उसको आप अंडरलाइन करके हेडिंग डालकर समझाना है। जैसे चक्रीय गति है तो चक्रीय गति को पहले आपको हेडिंग डालना है, उसके बाद में उसकी डेफिनेशन लिखनी है। इससे आपको जो एग्जामिनर है वो अच्छे मार्क्स देंगे और एग्जामिनर पर बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ता है, ठीक है, जो कॉपी चेक करने वाले होते हैं उन पे, ठीक है। और आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और जो ये चीज़ें बता रहे हैं उनको रेगुलर आप तैयार कर रहे होंगे। तो आप अपने यूट्यूब चैनल Science Foundation को जो क्लास है उनको ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक शेयर करें और अपने यूट्यूब चैनल Science Foundation को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। जो क्लास बताते हैं उसके बारे में आप अपना कमेंट ज़रूर करेंगे कि कैसी क्लास लगी है और अपनी जो वीडियो है उसको लाइक ज़रूर करेंगे, ठीक है। इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है और आपको अच्छे से अच्छे जो कंटेंट है वो प्रोवाइड करवाने की आशा करते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।